हेलो फ्रेंड्स, मार्गदर्शन में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, हम Rajasthan gk जो पढ़ रहे थे उसके अंतर्गत हमने chambal nadi को लास्ट में पढ़ लिया था। तो इस वीडियो के अंदर हम chambal nadi की जो सहायक नदियां हैं उनके बारे में बात करेंगे, कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं और वो कहाँ से निकलती है उनके बारे में पूरा डिटेल में देखेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे कि इनको याद करने के लिए आपको एक शॉर्ट ट्रिक दी गई है, उसे आप इजीली chambal nadi की जो सहायक नदियाँ हैं उनको याद कर पाओगे। तो वीडियो को पूरा देखें। और शुरू करने से पहले आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि आने वाले वीडियोज़ में जो राजस्थान के आर्ट, कल्चर एंड हिस्ट्री के जो टॉपिक है वो भी कवर किए जाएंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिल सके। तो शुरू करते हैं चम्बल की सहायक नदियाँ। तो ये ग्रीन कलर में जो आपको दिख रही है ये तो हो गई chambal nadi जो हमने पहले पढ़ ली थी। अब है जो इनकी सहायक नदियों के बारे में बात करें तो आपको एक बार तो मैं इसका जो पूरा ओवरव्यू बता देता हूँ, फिर आपको अलग-अलग नदी के बारे में बताऊंगा। तो इसके अंदर जो सबसे पहली नदी है जो यहाँ से आते तो मिलती है, यहाँ से जो राजस्थान के अंदर प्रवेश करती है चौरासीगढ़ से, ठीक है। तो यहाँ पे जो नदी है सबसे पहले मिलती है वो ब्राह्मणी नदी इसके अंदर आके मिलती है। उस जो यहाँ पे जो नदियों के नाम है वो थोड़े बहुत आपको अलग मिल सकते हैं कहीं ना कहीं, तो उसमें आप कंफ्यूजन नहीं हो, बस मिलते जुलते ही आपको मिलेंगे। ब्राह्मणी ब्राह्मणी ऐसा कुछ आपको अलग से मिल सकता है। उसके बाद आपको अगली जो नदी है वो कुराल नदी है। उसके अंदर आपको मेज नदी और कुराल नदी एक दूसरे में मिलके जो आगे चंबल में मिल जाती है। उसके बाद है जो अगली नदी चाकड़, ये जो आपको यहाँ पे दिख रहा है छोटा सा, ये नदी है जो चाकड़ नदी है। चाकड़ एक मतलब छोटी छोटी धाराएं मिलकर एक नदी बनाती है, एक तरीके से नाला कह सकते हैं, लेकिन ये नदी के अंतर्गत आपको पूछा जा सकता है। तो आजकल के क्वेश्चन को बहुत ही डीपली पूछे जाते हैं, तो आपको सारे के सारे चीज़ें आपको ध्यान में होनी चाहिए ताकि आप एग्जाम में अपना अच्छा स्कोर कर पाओ जो दूसरों से। तो चाकड़ नदी यहाँ पे जो छोटी सी है जो आपको दिख रही है ये, इसके बाद चाकड़ नदी है, उसके बाद बनास नदी है जो इसके अंदर मिलती है रामेश्वरम के पास, ठीक है। तो ये तो हो गई जो नदी है इसके बाईं तरफ से मिलने वाली है। नदी इस तरफ चल रही है तो इस तरफ वाला हिस्सा बायां होगा और इस तरफ वाला हिस्सा जो होगा दायां होगा। तो ये हो गया बाएं तरफ से मिलने वाली नदियों के बारे में। तो अब देखते हैं दाएं तरफ से कौन कौन सी नदियाँ मिलती हैं। तो दाएं तरफ में जो इसमें काली सिंध नदी मिलती है और उसमें काली सिंध के अंदर आहू नदी मिलती है और वो दोनों मिलके आगे चंबल में मिल जाती है। उसके बाद परवन नदी है, परवन जो पर, परवन नदी है इसके अंदर निमाज नदी मिलती है और वो आगे जाके चंबल में मिल जाती है। उसके बाद में एक यहाँ पे आपको एक और छोटी सी नदी, जैसे वहाँ पे चाकड़ थी इस तरफ, तो यहाँ पे एक और नदी आपको मिलती है जो छोटा सा आपको दिख रहा होगा निशान उसमें, तो वो जो नदी है वो है आलनिया नदी। आपको वापस थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पे।
तो ये जो नदी है यहाँ पे, इस जगह पे ये ये जो नदी है वो आलनिया नदी है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि कहाँ पे स्थित है ये। तो अब आगे चलते हैं। नीमा जो अरवन के अंदर मिल गई, एक चंबल में मिलती है, हो गया था। अब अगली जो नदी है वो है पार्वती नदी। उसके बाद जो आगे वाला रिवर है वो है कन्नू या फिर इसको कन्नौर नदी भी कहते हैं। तो ये नदियाँ सारी जो इसमें चंबल के अंदर मिलती है, इसकी सारी जो चंबल की सारी की सारी नदियाँ सहायक नदियाँ हैं ये, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कौन कहाँ से, इसका डायग्राम आपको दिमाग के अंदर ध्यान में रखना है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अलग सारे इंडिविजुअल सारी नदियों के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैंने बताई थी ब्राह्मणी नदी, इसके अंदर ये आपको यहाँ पे दिख रही है जो ये नदी इसके अंदर मिलती है, जो भैंसरोडगढ़ से के हरिपुरा से निकलती है और चौरासीगढ़ के आगे ये चंबल के अंदर मिल जाती है। नदी जो chambal nadi राजस्थान के चौरासीगढ़ से प्रवेश करती है, जैसे ही प्रवेश करती है उसके बाद ये सबसे पहले ब्राह्मणी नदी आके मिल जाती है। तो ये आपको ध्यान में रखना है ब्राह्मणी नदी के बारे में। दूसरी नदी है मेज नदी। ये मांडलगढ़ की पठारी बाग से निकलती है और तथा भीलवाड़ा बूंदी में जो प्रवाहित होती है किसमें, आपको जब मैंने वो दर्रे पढ़ाए थे उसके अंदर भी मैंने आपको मेज नदी के बारे में बताया था कि ये मेज नदी है जो खटखट रामगढ़ दर्रे से निकलती है। तो गांव में जिस गांव को जोड़ने का काम करता है ये दर्रा खटखट रामगढ़ गढ़। तो इन दोनों के बीच में जो है ये इस दर्रे के द्वारा मेज नदी निकलती है। तो खटखट रामगढ़ दर्रे से मेज नदी निकलती है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये आप ध्यान में रखें। अगली जो रिवर है वो है कुराल रिवर। जो ऊपरमाल का पठार है इस जगह पे, वहाँ से ये निकलती है और बूंदी में जो है नदी इसमें मिल जाती है, चंबल के अंदर बूंदी से आगे होती हुई, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि ये दोनों मेज और कुराल दोनों मिलके फिर आगे बूंदी से होती हुई कोटा के अंदर जो है दोनों चंबल के अंदर मिल जाती है। अगली जो रिवर है वो है चाकड़ नदी। जो चाकड़ नदी है वो बूंदी की पहाड़ियों से निकलती है। उत्तरी भाग में छोटी छोटी धाराएं, मैंने आपको पहले भी बताया था जब स्टार्टिंग में कि ये छोटी छोटी धाराएं मिलती है, आगे आके एक हो जाती है, एक तरीके से नाला बना, बड़ा नाला बना देती है, एक तो नदी का रूप ले लेती है। तो छोटी धाराएं निकलती हैं जो संयुक्त होकर सवाई माधोपुर में संयुक्त होकर चाकड़ नदी का निर्माण करती है तथा यह सवाई माधोपुर में ही चंबल में मिल जाती है। तो ये ध्यान रखना है आपको कि सवाई माधोपुर के अंदर जो है चाकड़ नदी है जो चंबल के अंदर मिल जाती है। छोटा सा आपको तीर का निशान यहाँ पे दिख रहा होगा इस जगह पे, ठीक है। अब आगे चलते हैं नदी में बनास नदी। बनास नदी के बारे में हमने पूरा डिटेल में पढ़ लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो हम उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वहाँ से इस वीडियो को देख सकते हैं या फिर हमारे जो प्ले लिस्ट में जाके भी आप उसको देख सकते हैं। तो बनास नदी के बारे में जो है खमनौर की पहाड़ियों से निकलती है, सवाई माधोपुर के रामेश्वर में चंबल में मिल जाती है। इसके बारे में हमने डिटेल में पूरा पढ़ लिया है। तो वापस पूरा डिटेल में बताने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे बनास नदी है जो इसमें मिल जाती है रामेश्वरम के पास में। अगली है दाईं तरफ से मिलने वाली, वो सारी की सारी नदियाँ बाईं तरफ से मिलने वाली थी, ये दाईं तरफ से मिलने वाली नदियों में। तो सबसे पहले ये वो आलनिया नदी के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे जो नाम लिखा हुआ है आलनिया नदी, लेकिन ये यहाँ पे ये इस जगह पे ही है, ठीक है, जो आपको ये तीर का निशान दिख रहा है, तो ये आलनिया नदी है। ये क्या मुकुंदरा हिल्स के उत्तरी भाग से अनेक जल धाराएँ हैं, जैसे कुराल नदी जो सॉरी चाकड़ नदी के थाना अनेक जल धाराएँ निकलती है और एक आगे जाके एक बड़ा नाला या नदी का निर्माण कर लेती है। तो उसी तरह ये जो आलनिया नदी का निर्माण करती है, जो मुकुंदरा नील से अनेक धाराएँ निकलती है और संयुक्त होकर जो यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग में मिस्टेक हुई है, यहाँ पे आलनिया नदी लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो आलनिया नदी का निर्माण करती है तथा कोटा में चंबल में मिल जाती है। तो ये इस बारे में आपको ध्यान रखना है। आलनिया नदी है जो चंबल की सहायक नदी है, ये आपको ध्यान रखना है मेनली। तो अगली जो रिवर है वो है काली सिंध। ये काली सिंध है जो मध्य प्रदेश के देवास जिले से निकलती है। तो निकलने के बाद ये झालावाड़ा से राजस्थान में प्रवेश करती है तथा कोटा में प्रवेश होती हुई नानेरा गांव के पास है जो चंबल के अंदर मिल जाती है। आपको ये ध्यान रखना है कि मध्य प्रदेश से आती है और झालावाड़ा में प्रवाहित होती हुई कोटा के अंदर है जो चंबल में मिल जाती है, ठीक है। यह राजस्थान में कुल 150 किलोमीटर लंबी है। दाईं तरफ से मिलने वाले में चंबल की सबसे बड़ी सहायक नदी है। ये आपको थोड़ा सा और फैक्ट है जो ध्यान में रखना है। इसकी लंबाई है 150 किलोमीटर और दाईं तरफ से मिलने वालों में चंबल की सबसे बड़ी नदी है ये। आगे चलते हैं आहू नदी। आहू नदी है जो एमपी से निकलकर जो झालावाड़ा में प्रवाहित होती हुई गागरोन के पास जो काली सिंध में मिल जाती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना, आहू नदी है जो काली सिंध में मिलती है और फिर आगे जाके अपना जल जो चंबल तक ले जाती है। तो ये हो गया आहू नदी के बारे में। अगली जो नदी है वो परवन नदी। तो विंध्याचल की पहाड़ियों से निकलकर झालावाड़ा और कोटा में प्रवाहित होती हुई कोलायत ग्राम के पास काली सिंध में मिल जाती है। तो ये थी परवन नदी के बारे में। परवन नदी भी जो है आगे विंध्याचल से निकलती है और बाद में कोटा के पास जो है ये भी किसमें मिल जाती है, काली सिंध में मिल जाती है। तो इस जगह पे काली सिंध में मिल जाती है, ठीक है। अगली जो नदी है वो भी जो परवन में मिलेगी और परवन फिर निमाज जो है काली सिंध में मिल जाएगी। तो अगली जो रिवर है वो भी निमाज। जो निमाज नदी है वो विंध्याचल की पहाड़ियों से निकलकर झालावाड़ा में प्रवाहित होती है, परवन में मिल जाती है। तो ये आप देख रहे हो कि काली सिंध है, इसके अंदर आहू मिल रही है और उसके बाद आगे जो है परवन है वो भी किसमें काली सिंध में मिल रही है और परवन के अंदर जो निमाज है वो मिल रही है, फिर वो आगे जाके काली सिंध में मिल रही है। तो ये एक दूसरे में मिलके जो है जो चंबल की सहायक नदी बना रही है, ठीक है। तो यह हो गया निमाज नदी के बारे में। अगली जो नदी है वो पार्वती नदी है। एमपी के सीहोर जिले से निकलती है और झालावाड़ा कोटा में प्रवाहित होती हुई पालीग्राम के पास चंबल में मिल जाती है। इसमें आपको एक फैक्ट ध्यान रखने के वर्ष 2016 में इसमें भयंकर बाढ़ भी आई थी, तो ये आप ध्यान में रख सकते हैं।
तो अगली जो नदी है और लास्ट रिवर है इनकी सहायक नदी में, वो है कुल्लू। यहाँ पे कुल्लू नहीं, एक्चुअल में कुन्नू है, टाइपिंग मिस्टेक हो गया थोड़ा, तो उसके लिए सॉरी। कुनू या फिर कन्नौर नदी तो एमपी के गुना जिले से निकलकर बारह में प्रवाहित होती हुई एमपी में वापस चली जाती है। यहाँ से निकलती है, बारह में प्रवाहित होती हुई वापस ये वाला हिस्सा है जो एमपी का हिस्सा है इस जगह पे, तो इस जगह पे एमपी में चली जाती है वापस, फिर आगे जाती है और करौली के पास है जो चंबल में मिल जाती है। ये वाला हिस्सा जो करौली है ये वाला, यहाँ पे जाके चंबल के अंदर मिल जाती है। एमपी से निकलती है, बारह में प्रवाहित होती है और वापस आगे एमपी में चली जाती है और आगे करौली में जो है चंबल में मिल जाती है। तो ये आपको ध्यान रखना है कन्नौर या कुन्नू नदी के बारे में, ठीक है। इस नदी के बारे में कुन्नू या कन्नौर नदी, यहाँ पे थोड़ा सा कुल्लू लिख दिया है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, मेन मेन बातें जो है। तो ये होगी सारी की सारी नदियाँ आपको ध्यान में रखनी है, कौन सी कहाँ से निकलती है, कहाँ पे मिलती है। तो ये थोड़ा सा आइडिया रखना आपको, map के द्वारा इसको याद कर लें आप। ये जो map दिया हुआ है इसको आप आराम से देख सकते हैं, या फिर इसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे फेसबुक पेज से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब आगे चलते हैं शॉर्ट ट्रिक के बारे में। थोड़ी फनी ट्रिक है, आपको याद भी आसानी से हो जाएगा। तो शॉर्ट ट्रिक के बारे में बात करें तो इसकी जो शॉर्ट ट्रिक है वो है, तो ये वाला जो दे रखा है ये तो हो गया बाईं तरफ से मिलने वाले नदियों के बारे में, ठीक है। और ये वाला जो हिस्सा है वो दाईं तरफ से मिलने वाली तरफ। तो बाईं तरफ से जो नदियाँ मिली थी उसमें ब्राह्मणी, ब्राह्मणी, कुराल, मेज, चाकड़ और बनास नदी थी, ठीक है। तो इसकी शॉर्ट ट्रिक देखे जाए तो इसमें होगा कि ब्राह्मणी यानी कि जो कोई ब्राह्मण होता है उसकी वाइफ है, जैसे उसको वो मान लेते हैं ब्राह्मणी है, तो उसको ब्राह्मणी जो है कुराल एक जगह है उसमें है क्या है, चाय बना रही है, तो ब्राह्मणी कुराल में चाय बनाई। तो इसमें जो आपकी सारी नदी आ जाती है, बना से बनास हो जाएगा आपका, चा से आपका चाकड़ हो जाएगा, मे से आपका मेज हो जाएगा, कुराल तो एज इट इज कुराल है और ब्राह्मणी एज इट इज़ ब्राह्मणी है। तो आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हो, तो आपको इजीली याद हो जाएगा, नहीं तो आपको इनको काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ेगी याद करने के लिए, तो इसके द्वारा आप इजीली याद कर लोगे, ठीक है। अब ये तो हो गया बाईं तरफ से मिलने वालों की बात। अब दाईं तरफ से मिलने वालों के, कोई काली लड़की है उसको उसको हम बोल रहे हैं कि भाई काल की आज नींबू, म छोटा था लेकिन यहाँ पे मैंने बड़ा लिखा है, नींबू पानी पावे कोनी। अपन मारवाड़ी में बोलते हैं किसी को भाई काल की आज या आज नींबू पानी पावे कोनी, ठीक है। तो इसी ट्रिक के द्वारा आप इसको याद रख सकते हैं कि काल की आज नींबू पानी पावे कोनी। तो अब इसमें जो है काल की इसका तो जाएगा काली सिन, आ से आहू हो जाएगा आपका, नीम से निमाज हो जाएगा आपका, पा से परवन हो जाएगा आपका, और पावे से आपका पार्वती हो जाएगा, और कोनी से आपका कन्नूर हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा मिलता जुलता नाम पर आपको याद हो जाएगा, आइडिया हो जाएगा कि एग्जाम में अगर आपका ऑप्शन आएगा तो आप उसको आसानी से कर पाओगे। तो ये थी दोस्तों अच्छी सी ट्रिक आपको याद करने के लिए, आई होप आपको पसंद आई होगी। तो अब आगे चलते हैं, और आगे तो क्या ख़त्म हो गया, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक पहुंच पाएँ। और आप हमारे जो एफ बी पेज उसको भी लाइक कर सकते हैं। और आपको कुछ क्वेरी हो तो हमारे व्हाट्सएप नंबर दे रखे हैं, आप वहाँ पे भी मैसेज करके कुछ पूछ सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स।